जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Munawwar Farooqui को लेकर पिछले काफ़ी समय से इस तरह की खबरें निकलकर सामने आ रही थी कि उनके शो दर शो कैंसिल होते जा रहे हैं अलग अलग स्टेट्स में, चाहे हम गुजरात की बात कर लें, बंगाल की बात कर लें, कर्नाटका की, महाराष्ट्र की, अलग अलग जगह से उनके शोज़ जो थे वो कैंसिल होने की बात आ रही थी सामने। कैंसिल क्यों हो रहे थे? कैंसिल इसीलिए हो रहे थे क्योंकि उनके अतीत में जिस प्रकार से उन्होंने हिंदू भगवानों की इंसल्ट करी है, गुजरात को लेकर जो भी कुछ उन्होंने कहा था, उन सभी चीज़ों के कारण उनका बहिष्कार किया जा रहा था। हालांकि ब्लेम ये भी किया जा रहा है कि ये बहिष्कार सिर्फ और सिर्फ राइट विंग की कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि कर रही हैं, ऑर्गेनाइजर्स को धमकाया जा रहा है इस तरह से कि वो उनके शो को कैंसिल करा दें। मतलब लोगों का कहना है कि Munawwar Farooqui को तो शो मिल रहे थे, लेकिन क्योंकि पब्लिक मतलब ऑर्गेनाइजर्स जो थे राइट विंग के, वो ये नहीं चाहते थे कि उनके शोज हो पाएँ, इसीलिए वो ऑर्गेनाइजर्स को डरा रहे थे क्योंकि वो Munawwar Farooqui को नहीं डरा पा रहे थे। और इन दी एंड हो क्या रहा था, Munawwar Farooqui के जो शोज थे वो लगातार कैंसिल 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 होते गए। और फिर कल Munawwar Farooqui ने एक ये बम फोड़ दिया जिसमें कि उन्होंने Tweet करते हुए कहा कि भाई नफरत जीत गई, आर्टिस्ट हार गया, I am done, good bye injustice. इसमें उन्होंने कुछ तीन एक तस्वीरें लगाई हैं। इन तीन तस्वीरों में उन्होंने काफ़ी कुछ बातें भी कही हैं, अपने दिल की बात बाहर निकाली। ज़रा देखते हैं हम लोग भी भाई क्या कुछ इन्होंने इसमें कहा है इन तस्वीरों में। उन्होंने अपने Tweet में लिखा कि आज बैंगलोर show Cancelled हो गया, under the threats to venue vandalisation, we sold 600 plus tickets. Month back my team called late Puneet Rajkumar sir organisation for charity which we will going to generate from this show in Bangalore. मतलब यहाँ पे उन्होंने बात करी कि भैया हम लोग चैरिटी भी करना चाहते थे, जो पुनीत कुमार पुनीत राजकुमार जी का जिनका निधन हुआ है अभी कुछ दिनों पहले, उनका ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर we agreed to not sell the show on the name of charity as suggested by the noble organisation. मतलब चैरिटी के नाम पर ये चीज़ नहीं करनी थी। Putting me in the jail for the joke I never did, to cancelling my shows which has nothing problematic in it. This is unfair. This shows has uh, the, this show has gained so much love from people in India irrespective of their religion. This is unfair. We do have censor certificate of the show and it's clearly nothing problematic in the show. We called off 12 shows in the last 2 months because of threats of uh, venue, uh, threats to venue and audience. Uh, इनकी नफरत का बहाना बन गया हूँ, हंसा कर कितनों का सहारा बन गया हूँ, टूटने पे इनकी ख्वाहिश होगी पूरी, सही कहते हैं मैं सितारा बन गया हूँ। I think this is the end. My name is Munawwar Farooqui and that's been my time. You guys were wonderful audience. Good bye, I am done. ये कुछ बातें थी जो कि Munawwar Farooqui ने अपने Tweet में कही थी, विस्तार से इन्होंने बताई थी ये सब बातें। अब इन्होंने जो ये बातें कही हैं इसके सपोर्ट में कुछ लोग भी आ गए हैं, तो ज़रा पूरी बात जानते हैं कि Bengaluru में क्या कुछ हुआ है, कौन-कौन उनके सपोर्ट में आया है, और फिर उसके बाद देखेंगे कि Munawwar Farooqui को लेकर किस प्रकार के ट्वीट्स हैं जो कि Twitter के ऊपर आ रहे हैं। राइट विंग समूह की धमकियों के कारण पिछले दो महीनों में कम से कम 12 शो रद्द होने के बाद कॉमेडियन Munawwar Farooqui ने संकेत दिए हैं कि अब वो शो नहीं करेंगे। अब Bengaluru में उनका एक निर्धारित शो Bengaluru पुलिस के इंटरवेंशन के बाद रद्द कर दिया गया। पुलिस ने लॉ एंड ऑर्डर की समस्या का हवाला देते हुए शो के आयोजकों से शो को रद्द करने के लिए कहा था। इतना ही नहीं, पुलिस ने आयोजकों को लिखी चिट्ठी में फारूकी को एक विवादित शख्स भी करार दिया। इसी साल शुरुआत में मध्य प्रदेश में एक शो में हिंदू देवी देवताओं पर कथित टिप्पणी की वजह से फारूकी को करीब एक महीने तक जेल में रहना पड़ा था। बाद में हाईकोर्ट से जमानत मिलने के बाद उनकी रिहाई हो सकी थी। शो रद्द होने के बाद आज दोपहर एक Twitter पोस्ट में munawwar Farooqui ने यह कहा कि भाई नफरत जीत गई और कलाकार हार गया, मेरा काम हो गया, अलविदा अन्याय। munawwar Farooqui के समर्थन में मशहूर शायर व कांग्रेस अल्पसंख्यक विभाग के चेयरमैन इमरान प्रतापगढ़ी भी उतर आए हैं। इमरान ने Tweet करते हुए लिखा कि munawwar Farooqui के साथ शहर दर शहर जिस तरह की नफरत का प्रदर्शन किया जा रहा है वो शर्मनाक है। सड़कों पर खुलेआम दूसरे धर्म को गाली देने वाले जुलूसों को सुरक्षा देने वाली पुलिस एक हास्य कार्यक्रम को सुरक्षा नहीं दे सकती। संविधान दिवस का ढोंग आखिर फिर क्यों है? munawwar Farooqui के समर्थन में बॉलीवुड अभिनेत्री swara bhasker भी उतर आई हैं। स्वरा ने पहले Tweet करते हुए लिखा कि नफरत और कट्टरता की एक परियोजना हमेशा मुखर, तर्कसंगत, शिक्षित, आकर्षक, प्रतिभाशाली और मजाकिया अन्य से नफरत करती है, जो एक विषम जनता के साथ पहचान से परे होता है। कोई गलती ना करे मुनव्वर, उमर खालिद और ऐसे अन्य मुखर मुसलमान एक बहुत बड़ा खतरा है हिंदुत्व को। वहीं swara bhasker ने दूसरा Tweet करते हुए लिखा कि ये दिल दहला जाता है और शर्मनाक है कि कैसे हमने एक समाज के रूप में बदमाशी और गैस लाइटिंग को सामान्य कर दिया है। I am sorry Munawwar, ऐसा करते हुए उन्होंने Tweet करते हुए अपनी बात कही। लेकिन एक बात समझने वाली ये होगी कि महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में भी शोज़ कैंसिल हुए जहाँ पर कि बीजेपी की गवर्नमेंट नहीं है, तो आप प्लेनली ब्लंटली ये नहीं कह सकते कि बीजेपी की गवर्नमेंट जहाँ पर है वहीं पर ये सब चीज़ें हो रही हैं। अब ज़रा देख लेते हैं कि munawwar Farooqui ने जो ये Tweet किए थे उनके ट्वीट्स को लेकर क्या पब्लिक के रिएक्शन सामने आ रहे हैं Twitter के ऊपर, क्योंकि काफ़ी लोग हैं जो कि इसके बारे में बात कर रहे हैं। munawwar Farooqui, चाहे आप अच्छे में बात कर लें चाहे आप बुरे में बात कर लें, उस शख्स को काफ़ी लोग जानते थे, काफ़ी लोग उसके बारे में बात करते थे, जैसा कि मैंने कहा चाहे अच्छे में हो या बुरे में हो। तो ऐसे में मिले जुले ट्वीट्स जो है कि निकल कर सामने आ रहे हैं। कई लोग हैं जो उनके सपोर्ट में उनको बोल रहे हैं कि भैया आप ऐसा मत करो ये सब चीज़ें। जैसे कि सबसे पहले जैनब लिखती है कि Munawwar Farooqui shows are getting cancelled because he is an successful Muslim stand up comedian who refused to get scared by your Islamophobic bullying. If you can't scare him, then you scare the organizer, organizers who are booking him for shows. Slow claps. अच्छा, एक शख्स और था, मैं उसका नाम भूल रहा हूँ, वो भी गिरफ्तार हुआ था इंदौर में इनके साथ, munawwar Farooqui से शो करने के साथ। उनके बारे में आप ध्यान दीजिएगा, कोई भी बात नहीं कर रहा, जबकि उस शख्स की ज़िंदगी भी मुझे नहीं लगता कि बहुत बेहतर चल रही होगी। munawwar Farooqui का ये Tweet है। राहुल रोशन लिखते हैं कि Edwin Anthony, Prakhar Vyas, Praveen Vyas, Nalin Yadav and Munawwar Farooqui are in jail. ये इन्होंने Tweet किया था 25 जनवरी 2021 को।
इनमें से एक ब्राह्मण है, दो ब्राह्मण हैं, एक यादव है, एक क्रिश्चियन है और एक मुस्लिम है। बट जो ये लिबरल्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ फारूकी को लेकर रो रहे हैं। आ, ये पुराने ट्वीट्स भी हैं जो कि काफ़ी सारे आ रहे हैं, जैसे कि नेताजी लिखते हैं, Hindu god hater Munawwar Farooqui is quitting comedy in India, why getting a better package in Syria. इसके आगे uh, अनीस लिखते हैं, it's shame on how Munawwar Farooqui is being hounded in his new India. The cheap mindsets of Kangana, Arnab, Sambit Patra are always encouraged, but Munawwar Farooqui is harassed, threatened and jailed. It's a democracy today. इस तरह की बातें भी हो रही हैं। देखिए मैं कह रहा हूँ दोनों तरह की बातें हो रही हैं, लोग सपोर्ट में भी आ रहे हैं, लोग अगेंस्ट भी बात कर रहे हैं। अक्षय कोहली लिखते हैं कि Munawwar Farooqui comedians who made fun of Hindu faith uh, many times has given up stand-up comedy as his 12 shows were cancelled in the last two months. इसी के आगे थेरेपिस्ट प्रीस्ट लिखते हैं कि नफरत जीत गई, आर्टिस्ट हार गए, इनजस्टिस, कांग्रेस एंड इट्स चमचास। अच्छा, ये वही तस्वीर है कि देखिए छत्तीसगढ़ में और महाराष्ट्र में तो कांग्रेस की सरकार है, फिर वहाँ पर ये चीज़ें हो रही हैं। सुमित कुमार ने इसको लेकर लिखा है, Tweet किया है। और सोनू लिखते हैं Munawwar Farooqui is serial offender, he would have got beheaded if he would have used same words for Muhammad and the cards like uh, you lecture noble citizens, Hindus are goons, you fake profile a jihadi terrorist. कई तरह की बात है। अच्छा, ये है वो शख्स जिसकी मैं बात कर रहा था। For those who are with Munawwar meet Nalin Yadav, Munawwar co accused is working as a labourer to survive. इसी की मैं शख्स की मैं बात कर रहा था, इनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा। बात वही होती है ना कि क्या बोलें। भारतीय आवाज सुरेंद्र वर्मा लिखते हैं before people objected Munawwar Farooqui didn't do 12 shows in his life, but just abusing Hindu gods and goddesses is not an entertainment, it's only sin and crime. For such crimes, Islam orders to kill such persons, so Farooqui must ask for apology and uh, refrain himself to repeat. जय हिंद। अच्छा, ये arfa khanum जी ने भी कुछ Tweet किया, पढ़ लेते हैं वो भी। ये लिखती हैं कि 12 shows of Munawwar Farooqui have been cancelled in 2 months because of the pressure and threats from majoritarian thugs. Imagine the way they have been trying to break this one man and end his career because he makes uh, people laugh. Such low life coward, shame on you. यहाँ पर कोई भी इस बारे में बात करता हुआ नहीं दिख रहा है कि लोगों को परेशानी क्या है munawwar Farooqui से। मेरा ध्यान इस तरफ जा रहा है। अगले Tweet में लिखा है कि Munawwar Farooqui said he is quitting comedy, but I can't understand how anyone can quit something that he is that he don't do. बिन लिखते हैं neither Rahul nor Kejriwal, no one took any stand for Munawwar Farooqui. It shows they have nothing to do with truth, injustice and democracy. Their only intention is to gain power. Munawwar Farooqui leave stand up comedy, RIP freedom of speech, sir please make. कौन है ये? ध्रुव राठी के बोला गया कि भैया इसके ऊपर एक वीडियो बनाया, बिल्कुल बनाएंगे। Today is Munawwar Farooqui, maybe tomorrow will be your number. You have to wake up before happen before this happening, uh, before happening this again, before fascism have made we should be buried, uh, buried that. तो इस तरह के लोग Tweet कर रहे हैं, रिएक्शंस निकल कर सामने आ रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, कुछ लोग हैं जो कि मुनव्वर को सपोर्ट कर रहे हैं और कई सारे ऐसे लोग भी हैं जो कि इस बारे में बोल रहे हैं कि भाई जो हुआ ठीक हुआ। आप लोगों का कहना इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।